हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
इस देश की सेना का, सैनिकों की शौर्यता का, बलिदान का केवल उपयोग करना जानती है, केवल इस देश की सेना को एक राजनीतिक छड़ी की तरह इस्तेमाल करती है, एक वोट बटोरने का जरिया है इस देश की सेना भारतीय जनता पार्टी के लिए। जब चुनाव आते हैं तो भारतीय जनता पार्टी का रवैया इस देश के सैनिक, सैनिक के परिवार, देश की शौर्यता, देश के जो सैनिक का बलिदान है, उसकी तरह भारतीय जनता पार्टी का चुनाव के वक्त रवैया होता है, हम साथ साथ हैं। जब चुनाव खत्म हो जाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी का रवैया उन शहीद परिवारों की तरफ होता है, हम आपके हैं कौन। आज बड़े दुख और अफसोस के साथ कुछ तथ्य निकल के आए हैं जिनको सुन के, देख के भारतीय जनता पार्टी का सर शर्म से झुक जाना चाहिए। 40 जवान शहीद हो गए। दो उदाहरण दे देता हूं। संजू देवी 24 वर्ष की विधवा है, जिनके पति महेश कुमार उन सैनिक जिन्होंने शहादत दी उनमें से एक थे। उनके दो बच्चे हैं, एक 6 साल का, एक 5 साल का। संजू देवी पूछ रही है, एक साल हो गया है, सरकार ने जो वादा दिया था केंद्रीय भाजपा की सरकार ने कि 25 लाख मिलेगा, सरकारी नौकरी मिलेगी, उस वो वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ। संजू देवी विधवा उस शहीद की पूछ रही है कि सब मेरे घर अफसोस करने के वक्त फोटो खिंचवाने तो आ गए, पर अब एक साल से जो वादा था, जो तय हुआ था कि जो सरकार मदद देगी, सहायता देगी, वो अभी तक पूरा नहीं हुआ। दूसरा उदाहरण, इस देश के वीर बेटा कौशल कुमार रावत की पत्नी जो आगरा से हैं, वो पूछ रही हैं, जब पुलवामा, पुलवामा का हादसा हुआ, हमला हुआ, जब मेरे पति ने इस देश के लिए शहादत दी, जब उसकी चिता जल रही थी, कई मंत्री वहां फोटो खिंचवाने पहुंच गए थे, पर आज एक साल हो गया, उनमें से कोई भाजपा का मंत्री उनकी गुहार नहीं सुन रहा। कौशल कुमार रावत की पत्नी पूछ रही है कि फोटो खिंचवाने के लिए सब मंत्री वीआईपी भारतीय जनता पार्टी के वहां लाइन लगा के आ गए थे, तो ना तो मेरे पास 25 लाख रुपए आए हैं, ना सरकारी नौकरी मिली है। क्या यह तरीका है भाजपा का इस देश के सेना की वीरता और शौर्यता की इज्जत रखने का? आज शहीद सैनिक जो पुलवामा हमले में शहीद हुए हैं, उनके परिवार केंद्रीय सरकार भाजपा को एक गुहार लगा रहे हैं, मदद की गुहार लगा रहे हैं, पर यह गूंगी बहरी भाजपा की सरकार यह पुकार नहीं सुन रही है।
छब्बीस ग्यारह का हमला हुआ, भाजपा ने उस पर राजनीतिक रोटियाँ सेकने के लिए दिल्ली चुनाव में पोस्टर छापे, लाल लहू के पोस्टर छापे, उन शहीदों का लाल लहू पोस्टर पे लगा के वोट मांगी। अब दिल्ली चुनाव हुआ, बस स्टैंड पे पोस्टर लगे, पुलवामा हमले की दुहाई देते हुए उनके नाम पे वोट मांगी। पर जब आज संजू देवी एक विधवा और कौशल कुमार रावत के परिवार अपनी मदद मांग रहे हैं सरकार से, तो बिल्कुल चुप चुप्पी। भारतीय जनता पार्टी का रवैया इस देश की सेना की तरफ है use and throw policy. BJP has a use and throw policy towards the soldiers and the forces of this country. दो प्रश्न हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। पहला, एक साल से भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े, पुलवामा हमले से जुड़े प्रश्नों का उत्तर क्यों नहीं दे रही? दूसरा, भारतीय जनता पार्टी ये प्रश्नों का उत्तर देने से घबरा क्यों रही है और चुप्पीधारी क्यों बैठी है? तीसरा, ये देश हित में है और देश के लिए जरूरी है। पुलवामा हमले में जो ये इतनी बड़ी चूक हुई है इंटेलिजेंस की, इसका उत्तर, जवाबदेही और जिम्मेदारी तय हो ताकि दोबारा पुलवामा जैसा हमला ना हो, दोबारा इस देश के 40 बच्चे शहीद ना हो और दोबारा किसी के परिवार को भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे ना खड़काने पड़े कि हमारे पति, हमारे बच्चे, हमारे बेटे ने इस देश के लिए जान दी थी और एक साल से हम आपकी दर दर ठोकरें खा रहे हैं।
ABP News आपको रखे आगे।
न्यूज चैनल इतिहास की सबसे बड़ी सीरीज।
प्रधानमंत्री सीरीज टू शनिवार रात 10 बजे।